Hello everyone, welcome back to Topper Brains. आज chapter 11 Two Little Kittens का क्वेश्चन आंसर्स करने वाले हैं। क्वेश्चन आंसर में आपको थिंक एंड आंसर और वैल्यूएट आंसर भी मिल जाएगा एक ही जगह पे। इसी वीडियो में आपको सिर्फ करना ये है कि चैप्टर, चैप्टर को अच्छे से पढ़ना है, एक्सप्लेनेशन वीडियो अच्छे से आपको देख लेना। उसके बाद इस वीडियो को आप जब देखेंगे, क्वेश्चन आंसर्स को देखेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। गार्जियन से और टीचर से मेरा रिक्वेस्ट रहेगा, अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो बच्चों को अच्छे से प्रेरित कीजिए कि वो एक्सप्लेनेशन वीडियो को देखे, समझे, और आप लोगों को भी उसमें हेल्प करना, क्योंकि एक्सप्लेनेशन वीडियो देखने का अगर हैबिट रहेगा बच्चों को तो वो क्वेश्चन आंसर्स बनाने का उसके अंदर में, बच्चों के अंदर में पोटेंशियल बनता रहेगा। इसीलिए वो ज़रूरी है। डायरेक्ट क्वेश्चन आंसर्स को लिखना है वो अच्छा नहीं होता, रिजल्ट अच्छा नहीं होता फाइनली। इसीलिए मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि एक्सप्लेनेशन वीडियो भी देखिए, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड कर रहा हूँ और प्लेलिस्ट में भी आप जा कर के सारे चैप्टर्स को वॉच कर सकते हैं। और जो चैप्टर्स आपको चाहिए होंगे वो कमेंट करके मुझे बताइए। और आपको एक चीज़ और करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अपने दोस्तों के साथ वीडियोस को शेयर करना है ताकि मुझे सपोर्ट हो और मैं आपके लिए ऐसा ही अच्छे से काम कर पाऊँ। तो सब्सक्राइब तो आपको करना ही है, क्योंकि चैप्टर, चैप्टर्स और एक्सप्लेनेशंस क्लास थर्ड का भी आपको पूरा मिल जाएगा, कंप्लीट हो चुका क्लास थर्ड का भी प्लेलिस्ट बना हुआ है। क्लास थ्री में भी आप जाएंगे तो आपको सारे एक्सप्लेनेशंस और चैप्टर्स मिल जाएंगे। यहाँ पे हम लोग fill in the blanks, true false सब कुछ करने वाले हैं, इसीलिए मैं बोल रहा हूँ। चलिए स्टार्ट करते हैं ट्रू फॉल्स से। The two kittens were fighting over an ice cream. क्या वो लोग आइसक्रीम के ऊपर फाइट कर रहे थे? नहीं, इसीलिए ये हो जाएगा फॉल्स। फॉल्स का मतलब होता है गलत। They fought on a stormy night. हाँ, बाहर आंधी तूफान बहुत चल रहा था, उस रात को वो लोग फाइट किए थे। Yes, true. They the old lady swept them out of the room. Yes, true. Old lady जो था उन लोगों को स्वेप्ट कर दिया था, झाड़ू मार के बाहर फेंक दिया था उन लोगों को, दोनों किटन्स को जो लोग झगड़ा कर रहे थे। It was not very cold outside. बाहर कोल्ड बहुत था, इसीलिए ये तो गलत बात है, इसलिए फॉल्स हो गया। अब आता है क्वेश्चन आंसर्स मैं करवाऊँ, करवाया हूँ, नीचे आपको मिल जाएगा। ये देखिए, पहले हम लोग ये एक्सरसाइज का ये जो ग्रामर पार्ट है थोड़ा सा ये देख लेते हैं। मैचिंग है यहाँ पे, ये आप देख लीजिए, ठीक है। अच्छे से आप देख करके आप इसको कर सकते हैं, है ना। बियर का क्या हो जाएगा? बियर का कब होगा, ओके। काउ का काफ, मतलब बियर के बच्चे को क्या कहते हैं? कब। काउ के बच्चे को क्या कहते हैं? काफ। डॉग के बच्चे को क्या कहते हैं? पपी। गूज के बच्चे को क्या कहते हैं? गोजलिंग। डक के बच्चे को क्या कहते हैं? डकलिंग। कैट के बच्चे को क्या कहते हैं? किटन। ओके, अभी यहाँ पे जंबल वर्ड्स दिए हुए हैं, इसको अरेंज करके मीनिंगफुल आपको वर्ड बनाना है। वो भी वर्ड जो रहेगा वो कुछ एनिमल का नाम रहेगा। तो इससे क्या बनेगा? Horse, tiger, camel, jackal, giraffe, elephant. यहाँ पे व्हील का प्रयोग हम लोग देखेंगे कैसे होता है। व्हील का प्रयोग, व्हील का यूज़ कैसे होता है। Read these sentences. I will have that mouse, you will have that mouse, we will see to that. इसका मतलब क्या हुआ? I will have that mouse, मैं उस माउस को पा लूँगा, है ना, पा लूँगा फ्यूचर में, अभी मेरे पास नहीं है, पा लूँगा। You will have that mouse, तुम उस माउस को पा लोगे, पा लोगे, अभी पाए नहीं हो, हाँ, फ्यूचर की बात हो रही है, आने वाले समय की बात हो रही है। You, we will see that, हम लोग उस चीज़ को देखेंगे, we will see to that, देखेंगे बाद में, फ्यूचर में, आने वाले समय में देखेंगे, अभी नहीं। The highlighted groups of words show that the action will happen at a later time. तो ये जो एक्शन यहाँ पे होने वाला है वो आने वाले समय में होगा, ऐसा अंडरलाइन वर्ड से हम लोगों को पता चल रहा है। When we want to talk about an action, जब हम लोग कोई काम के बारे में बात करने का कोशिश करते हैं, बात करने का इच्छा जताते हैं, which is to take place at later time, जो हम लोग बाद में समय में करने वाले हैं, बाद के समय में, तब हम लोग यूज़ करते हैं विल का, अलॉन्ग विद द वर्ब. उस वर्ब के साथ हम लोग विल को यूज़ करते हैं। वर्ब का मतलब आपको पता ही होगा, कोई भी वर्क को करना, कोई भी काम को करना जो होता है वो वर्ब कहलाता है। तो विल का प्रयोग, विल का यूज़ हम लोग तब करते हैं जब हम लोग कोई काम फ्यूचर में करने वाले हैं, आने वाले समय में करने वाले हैं। फिल इन द ब्लैंक्स दिया हुआ है उसी के ऊपर, the store will close at night, store जो है रात को बंद होगा, तो इसीलिए विल लगाया, विल क्लोज होने वाला है, ये हुआ नहीं है। There are dark clouds in the sky, sky में काला क्लाउड्स, काला बादल छाया हुआ है। तो इट विल रेन, है ना, बादल है तो बारिश होने वाला है, हुआ नहीं है। Who will help me to choose a dress for the party, कौन मुझे मदद करेगा पार्टी कर लिए, पार्टी के लिए ड्रेस चूज करने में, तो कौन करेगा, फ्यूचर की बात हो रहा है यहाँ पे। The policeman are chasing the thief, policeman चोर को दौड़ा रहे हैं, चेज कर रहे हैं। दे विल कैच हिम, वो लोग उनको पकड़ लेंगे। देख रहे हो, फ्यूचर का बात हो रहा है। Meera will finish the work by tomorrow, Meera कल तक अपना काम पूरा कर लेगी, कल तक, फ्यूचर का बात हो रहा है, आने वाले समय का बात हो रही है, इसीलिए विल लग रहा है ना। तो विल का यूज़ आप समझ गए होंगे। अब क्वेश्चन आंसर्स का टाइम आ गया है, है ना।
Chapter 11, Two Little Kittens. Question number 1, how did the fight begin? Fight कैसे स्टार्ट होता? The two little kittens began to fight to get the mouse. दोनों लिटिल किटन जो है आपस में फाइट करते हैं, किस लिए? टू गेट द माउस। वो जो चूहा पकड़ा हुआ था, एक, एक ने, एक बिल्ली ने चूहा पकड़ा था, दूसरे बिल्ली उससे झगड़ रही थी कि ये मेरा है, ये मेरा है, है ना। पोएम में हम लोग यही देखे थे। तो बि-, झगड़े का कारण क्या था? Mouse. What punishment did the kittens get for quarrelling? क्या पनिशमेंट मिला वो जो किटन्स है जो लोग झगड़ा कर रहे थे? क्वारलिंग मतलब झगड़ा करना। The old woman swept the kittens out of the room. जो बूढ़ी औरत थी वो किटन्स को झाड़ू मार करके बाहर फेंक दी, स्वेप्ट कर दी। Where they faced the cold outside, जहाँ पे उन लोगों को बहुत ठंडा झेलना पड़ा बाहर में। Did they realise their mistake? क्या उन्होंने अपनी मिस्टेक को उन लोगों को एहसास हुआ? What did they learn at the end? Last में उन लोगों को क्या सीख मिला? Yes, they realised their mistake. हाँ, वो लोग अपने मिस्टेक को रियलाइज किए, उनको पता चला। They learn that it was better to lie down. वो लोगों को क्या समझ में आया, क्या सीखा उन लोगों ने? It was better to lie down and sleep than to quarrel and fight. उन लोगों को ये समझ में आया, ये सीखने को मिला कि वो लोगों को चुपचाप रहना चाहिए था और सो जाना चाहिए था, ना कि उन लोगों को झगड़ा करना चाहिए था, है ना। थिंक एंड आंसर अब आता है। Do you think we should fight with our friends और सिबलिंग्स ओवर थिंग्स? क्या हम लोगों को अपने भाई बहन के साथ, अपने दोस्तों के साथ कोई चीज़ को लेकर के झगड़ा करना चाहिए? Why do you think people fight each other? क्यों आपको लगता है कि लोग फाइट करते हैं? What is the best way to end a fight? क्या एक सही तरीका आप एक बताइए जिससे कि एक फाइट का एंड हो जाए, एक झगड़ा ख़त्म हो जाए। तीन तीन क्वेश्चन दिया गया है इसमें, आपको खुद से भी सोच करके लिखना है। थिंक एंड आंसर में मैं पेरेंट्स से रिक्वेस्ट करूंगा कि उन बच्चों को सिखाएं कि खुद से भी लिखने का ये डेवलप करें, है ना, पोटेंशियल बच्चों का करवाएं। मैं लिखवा देता हूँ इसलिए क्योंकि बहुत सारे बच्चे कमेंट करते हैं, पेरेंट्स कमेंट करते हैं कि लिखवा देने के लिए, इसलिए मैं लिखवाता हूँ। लेकिन आप कोशिश कीजिए आप खुद से लिखने का थिंक एंड आंसर, थोड़ा सा इस आंसर में चेंजेस कीजिए, खुद से लिखने का कोशिश कीजिए, बच्चों को प्रेरित कीजिए ताकि वो थोड़ा सा दिमाग लगाए, थोड़ा सा सोचे, ताकि उसका जो स्किल्स है वो डेवलप हो पाए। अभी से आप ध्यान देंगे तो बच्चे जो है सही लाइन में रहेंगे और उनका जो लिखने का जो क्षमता है, पोटेंशियल है, कैपेसिटी है, वो डेवलप हो जाए। No, we should not fight with our friends and siblings. हम लोगों को अपने फ्रेंड्स और सिबलिंग्स से फाइट नहीं करनी चाहिए। सेकंड क्वेश्चन का आंसर है I think people might I think people fight with each other to get their things और थिंकिंग्स डन। लोग आपस में क्यों लड़ते हैं? लोग आपस में इसलिए लड़ते हैं ताकि उनको अपना पसंद का चीज़ करना होता है, उनको अपने पसंद का चीज़ को पाना होता है। To get their things done और to get their thinkings done, ये दो चीज़ के लिए वो लोग फाइट करते हैं। I think being quiet और satisfied is the best way to end a fight. मुझे ऐसा लगता है कि कोई झगड़ा को ख़त्म करने के लिए शांत बैठ जाना चाहिए, क्वाइट बैठना चाहिए, या फिर सेटिस्फाइड हो जाना चाहिए। क्वाइट और सेटिस्फाइड, सेटिस्फाइड मतलब संतुष्ट हो जाना कि मुझे नहीं चाहिए, तुम ले लो, ठीक है। ये सेटिस्फेक्शन अगर दिखा दिए तो झगड़ा होगा ही नहीं। लेकिन आप अगर झगड़ा करोगे कि नहीं मुझे चाहिए ही चाहिए, तो फिर तो होगा ही। Question number two, what would you do if you had only one thing to play with और ईट? क्या आप करोगे जब आपके पास एक ही चीज़ रहेगा खाने के लिए और खेलने के लिए, जब कोई उसको मांगे, समवन एल्स वांटेड इट, कोई और आपसे मांग रहा है वो चीज़ और आपके पास एक ही है, आप क्या करोगे उस चीज़ को? खाने का चीज़ हो चाहे खेलने का चीज़ हो, आप उसको दोगे या फिर झगड़ा करोगे या क्या करोगे? Would you fight over it और शेयर इट? क्या आप उससे झगड़ा करोगे या फिर उसको शेयर करोगे? रीज़न भी देना है। I would share the thing with the person who wanted it. मैं उस पर्सन को ये सामान जो है मेरा उसको शेयर करूँगा, बांट लूँगा एक दूसरे से। Because we can't be happy by quarrelling और फाइटिंग, क्योंकि हम लोग खुश नहीं रहते हैं जब हम लोग झगड़ा करते हैं, क्वारल करते हैं और फाइट करते हैं तब, है ना, हम लोगों को खुशी नहीं मिलेगा, बाद में हम लोगों को दुख ही होता है। To fight over anything is not a good manner. कोई भी चीज़ के ऊपर फाइट करना एक अच्छा स्वभाव नहीं है, अच्छा मैनर नहीं है। But sharing is the best habit, लेकिन शेयरिंग जो है वो सबसे अच्छा हैबिट होता है। शेयरिंग करने से हमेशा अच्छा ही होता है, कुछ नुकसान नहीं होगा, सब तरफ खुशहाली ही होगा। और बच्चों को शेयरिंग करना सिखाना चाहिए। पेरेंट्स को ये चाहिए कि बच्चों को बार-बार सिखाइए कि शेयर करना सीखने, शेयर करने से बहुत कुछ अच्छा होता है। इसके बाद है evaluate question. Unlike the farmers in lesson sharing the harvest, sharing the harvest chapter में आप लोगों ने देखा था कि फार्मर्स जो है वो अपने सारे जो वेजिटेबल्स है उसको शेयर किए एंड में, और शेयर करके एक बहुत ही अच्छा ग्रैंड सूप बनाए जिससे वो लोग पार्टी कर पाए, ऐसा उनके थिंकिंग में आया और वो करने का सोचे भी। तो उनसे अलग होकर के ये कैट्स क्या किए, इनको एक माउस मिला और ये लोग जिद्दी होकर के दोनों आपस में लड़ने लगे। Unlike the farmers in the lesson sharing the harvest, the cats in this poem are very stubborn. Discuss in class how they could have solve this problem. तो वहाँ फार्मर्स अपने क्रॉप्स को शेयर करके पार्टी मनाने का सोच लिए, है ना, झगड़ा नहीं हुआ। और यहाँ पे एक दो कैट है जो एक माउस के वजह से शेयर नहीं करने के कारण दोनों झगड़ा कर लिए।
तो यही डिस्कस करना है कि कैसे झगड़ा को अवॉइड किया जा सकता था। Yes, the cats in this poem are very stubborn. Stubborn का मतलब क्या होता है? जिद्दी। इस पोएम में जो कैट्स का बात हुआ, दो कैट्स का, वो काफ़ी जिद्दी थे। And they fight with each other, और दोनों आपस में फाइट भी किए टू गेट द माउस, अपना माउस को पाने के लिए। They could have share the mouse, वो लोग को भी शेयर, माउस को शेयर कर लेना चाहिए था आधा आधा। As the farmer share their crops, जैसे कि वो शेयर द हार्वेस्ट जो है उसमें, उस चैप्टर में फार्मर्स ने अपने क्रॉप्स को शेयर किया और एक डेलिशियस सूप बनाने का सोच लिया। ठीक है, तो ये चैप्टर यहाँ पे एंड होता है। कैसा लगा कमेंट करके बताइए, और अगर कोई और चैप्टर का वीडियोस चाहिए होगा तो कमेंट ज़रूर कीजिए, मैं बनाऊंगा उसके ऊपर वीडियो। और आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगा कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, लोगों की हेल्प कीजिए, शेयर करके उनको भी हेल्प होगा और वो भी आगे बढ़ेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।